तो दोस्तों प्रोसेसर के बाद चलिए मैं आपको इस मेमोरी का इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो टोशिबा कंपनी का एक मेमोरी है। तो ये जो मेमोरी है दोस्तों, मतलब ये इंटरनल मेमोरी है। इस टैबलेट के अंदर का जो एट जी बी का मेमोरी होता है वो मेमोरी ये टोशिबा का है। और उसके साथ साथ आप यहाँ पे देख रहे हो सैमसंग कंपनी का भी एक मेमोरी रखा गया है। तो ये जो मेमोरी है वो मतलब रैम है। तो दोस्तों किसी भी डिवाइस के अंदर दो मेमोरी का यूज़ किया जाता है। एक होता है इंटरनल मेमोरी जो स्टोरेज के लिए यूज़ किया जाता है, जिसे हम रोम भी कहते हैं, और एक होता है वर्किंग मेमोरी जिसे हम रैम कहते हैं, जो मतलब वर्किंग के दौरान उसमें डेटा को रख के उसमें प्रोसेसिंग किया जाता है। तो दोस्तों ये जो सैमसंग का मेमोरी जो आप यहाँ पे देख रहे हो वो रैम है जो वर्किंग के दौरान यूज़ होता है। और यहाँ पे जो टोशिबा कंपनी का जो मेमोरी है वो मतलब इस टैबलेट का रोम है, जिसके अंदर जितने भी फाइल है वो सभी को स्टोर किया जाता है। तो दोस्तों इसके अंदर सबसे पहले एंड्रॉयड को स्टोर किया जाता है जो डिवाइस को ऑन करता है और ऑपरेट कराने के लिए काम करता है। और जब भी हम डिवाइस को ऑन करते हैं तो इसके अंदर जो भी डेटा होता है मतलब प्रोसेसर उसको लेके रैम के अंदर रख देता है, और जो रैम के अंदर जो डेटा आता है उसको हम अपने डिस्प्ले पे देख पाते हैं। तो इस तरह से मतलब एक रोम का और एक रैम का दोनों का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल होता है एक डिवाइस को ऑपरेट कराने के लिए। डिवाइस का जो रैम है उसमें कोई फॉल्ट आ गया तो क्या होगा, प्रोसेसर जो भी डेटा इसको देना चाहेगा वो डेटा रैम के अंदर नहीं जा पाएगा, और और रैम के अंदर अगर कोई डेटा नहीं जा रहा है तो उसका मतलब हमारे डिस्प्ले में भी कुछ दिखाई नहीं देगा। तो दोस्तों इस तरह से जो हमारा डिवाइस है वो ऑन होने के बाद भी हमारे डिस्प्ले में कोई भी मतलब इन्फॉर्मेशन लोड नहीं हो रहा है, तो उस टाइम में क्या हो सकता है, या तो डिस्प्ले फॉल्ट हो सकता है या तो इस तरह का जो रैम होता है वो फॉल्ट हो सकता है। लेकिन दोस्तों हाल साल में जो डिवाइसेस आ रहा है तो उसमें क्या किया जाता है, रैम को मतलब प्रोसेसर के अंदर ही डाल दिया जाता है, जिससे क्या हो जाता है जो डिवाइस का स्पीड है वो भी बढ़ जाता है और इसमें जो फॉल्ट आने के चांसेस है वो भी कम हो जाता है। लेकिन दोस्तों ये जो इंटरनल मेमोरी या जो रोम है तो उसको मतलब प्रोसेसर के अंदर नहीं डाला जाता है, उसको मतलब अलग ही सेपरेटली रखा जाता है। तो इसमें अगर कोई फॉल्ट आता है तो इसमें क्या होगा, इसमें सॉफ्टवेयर का इशू हो सकता है। जैसे आप डिवाइस को ऑन करने के साथ ही मतलब आपका जो सॉफ्टवेयर है ओपन होना चाहिए, तो इसके अंदर जो सॉफ्टवेयर है सभी इसको अंदर लोड किया जाता है। तो अगर इसमें कोई फॉल्ट आता है तो हमारा जो सॉफ्टवेयर है ओपन नहीं होगा, और अगर ओपन हो भी रहा है तो मतलब उसमें स्टॉक होने का मतलब लोगो आके हैंग होने का इस तरह का प्रॉब्लम आ सकता है। जो लोगो होता है वो मतलब प्रोसेसर के अंदर ही रखा गया होता है, लेकिन लोगो आ जाने के बाद जो मतलब एंड्रॉयड को लोड होना है तो वो सभी क्या होता है इस रोम के अंदर या इंटरनल मेमोरी के अंदर रखा जाता है। तो इस चिप में फॉल्ट आने पर क्या होगा, हमारा सॉफ्टवेयर ओपन नहीं होगा, या ओपन हो भी रहा है तो मतलब उसमें मतलब बहुत सारे प्रॉब्लम मतलब बहुत लॉन्ग टाइम लेने का प्रॉब्लम भी हो सकता है। तो इस तरह से अगर सॉफ्टवेयर से जुड़ी कोई आपका इश्यू आ रहा है अपने आपके डिवाइस में, तो आपको सबसे पहले क्या करना है, सॉफ्टवेयर को रिपेयरिंग करना है, मतलब उसको फ्लैशिंग करना है, उसको रिपेयर करके एक बार चेक करना है। लेकिन अगर रिपेयर करने पर भी सॉफ्टवेयर नहीं हो रहा है, बार बार सॉफ्टवेयर आप करना चाह रहे हो लेकिन सॉफ्टवेयर डालने के दौरान मतलब बहुत सारे एरर हो रहा है, सॉफ्टवेयर लोड ही नहीं हो रहा है, मतलब इंस्टॉल ही नहीं हो रहा है आपके डिवाइस के अंदर, तो उस टाइम में क्या आपको समझना है कि आपका जो इंटरनल मेमोरी या जो रोम है उसके अंदर कोई फॉल्ट हो सकता है। तो इसका रिपेयरिंग किस तरह से करना है, इसके सराउंडिंग में आपको कुछ कंपोनेंट देखने को मिल जाएगा। मतलब दोस्तों किसी भी डिवाइस के जितने भी चिप होता है सभी को वोल्टेज देना जरूरी होता है। मतलब बिना वोल्टेज बिना पावर का वो डिवाइस का जो कोई भी चीज़ मतलब फंक्शन नहीं करता है, मतलब सभी पैसिव डिवाइस होते हैं, मतलब जितने भी कंपोनेंट्स होते हैं सभी पैसिव होता है, मतलब मतलब कहीं दूसरे से पावर लेने के बाद ही ये ऑन होता है और उसके बाद ही ऑपरेशन कर पाता है। तो उस तरह की कंपोनेंट को पैसिव कंपोनेंट बोला जाता है। तो जितने भी टैबलेट के अंदर या, या डिवाइस के अंदर जितने भी कंपोनेंट्स होता है सभी पैसिव होता है, जिसको वोल्टेज दिए बिना वो काम नहीं करता है। तो वोल्टेज देने के लिए मतलब डिफरेंट लाइन्स इस तरह से बनाया गया होता है। तो जिस लाइन से वोल्टेज आ रहा है उस लाइन में मतलब कुछ फिल्टर्स करने के लिए कुछ कंपोनेंट्स को रखा जाता है, कैपेसिटर्स को, कॉइल को, रजिस्टर को, इस तरह की कंपोनेंट्स को रखा जाता है। तो अगर मानिए ये चिप मतलब बिल्कुल सही है, लेकिन ये कंपोनेंट जो वोल्टेज के लाइन का जो कंपोनेंट है उसमें फॉल्ट आ जाता है, तो क्या होगा, इसको वोल्टेज मिलना बंद हो जाएगा या वोल्टेज मिलने में डिस्टर्बेंस होगा। तो उस टाइम पे क्या होगा, मतलब ये डिवाइस मतलब ये जो कंपोनेंट है वो प्रॉपरली काम नहीं कर पाएगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, ये जो कंपोनेंट्स है सराउंडिंग के उसको आपको मतलब अच्छी तरह से चेक करके उसमें अगर कोई फॉल्ट है तो उसको आपको रिपेयर करना है। और इस कंपोनेंट्स को किस तरह से चेक करते हैं, इसमें किस तरह का फॉल्ट आ सकता है, कितने टाइप्स होती है, सभी का वीडियो ऑलरेडी हमारे चैनल पे, तो उसको आप ज़रूर देखें। और इसको देखने के बाद आपको क्या करना है, इस जो आईसी है मतलब उसमें फॉल्ट हो सकता है, तो इस सभी को रिपेयर करने के बाद भी अगर आपका फॉल्ट सॉल्व नहीं हो रहा है तो आपको क्या समझना है, ये जो आपका चिप या आईसी है उसमें फॉल्ट है, तो उसको आप हंड्रेड या टू हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड आपका जो टेम्परेचर है उसे इसको थोड़ी सी हीट करना है। और हीट करने के बाद क्या होता है कि इसके अंदर छोटे छोटे बॉल होता है जो मतलब बोर्ड और ये चिप को कनेक्शन कराने के लिए रखा गया होता है। तो इस तरह के आईसी को बिजी आईसी बोला जाता है। तो अगर मानिए समटाइम्स क्या हो जाता है कि आपका जो बोर्ड है और जो चिप है तो उसके अंदर अगर डिस्कनेक्ट हो गया, उसका जो अंदर का बॉल है और मतलब बॉल और जो बोर्ड है उसका कनेक्शन अलग हो गया है, तो थोड़ी सी हीट देने के बाद वो मतलब फिर से अटैच हो जाता है और काम करने लगता है। लेकिन मानिए आपका जो चिप है वो मतलब फुल्ली डैमेज हो गया, मतलब आपका चिप या आईसी ही डैमेज हो गया, तो कितना भी हीट करने पर भी वो काम नहीं करेगा। उसके बाद आपको इसको रिप्लेस ही करना होगा। लेकिन रिप्लेस करने के लिए आपको ये आईसी मार्केट में मिलना, अवेलेबल होना ज़रूरी है। तो मार्केट में अगर आपको आईसी मिल रही है तो आप ये आईसी को निकाल के दूसरा आईसी डाल सकते हो, लेकिन नहीं मिल रही तो फिर आपको क्या करना होगा, बोर्ड को ही रिप्लेस करना होगा। और दोस्तों अगले वीडियो में आपको इसके अलावा और भी बहुत सारे आईसी आप यहाँ पे देख रहे हो, तो सभी आईसी का इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ और उसमें किस तरह का फॉल्ट आ सकता है, उसका वर्किंग क्या है, उसका सोल्यूशन क्या है, मतलब सभी जितने भी पॉसिबल चीज़ें हैं वो आईसी के बारे में, तो सभी मैं इन्फॉर्मेशन मैं आपको अगले वीडियो में दूंगा। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।
फ्री में मोबाइल एवं लैपटॉप इंजीनियर बनने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को दबाएं। दोस्तों मेरा नाम है साहिल यादव और आप देख रहे हैं reptronix चैनल।